28 अगस्त को Noida के सुपरटेक ट्विन टावर्स को गिराने के बाद किसी भी प्रतिकूल स्थिति से बचने के लिए कई नियामक और रखरखाव कार्य किए गए हैं। दो मेगा संरचनाओं के विस्फोट से एक दिन पहले आवास परिसर और आसपास के भवनों के निवासियों को प्रोटोकॉल का पालन करने के लिए कहा गया था। दोनों भवनों में 850 फ्लैट शामिल हैं और नोएडा-ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेसवे के पास सेक्टर तिरानवे ए में स्थित हैं। विध्वंस प्रक्रिया 9 मिनट के भीतर समाप्त होने वाली है और निष्पादन दोपहर दो बजकर तीस मिनट बजे शुरू होगा। क्षेत्र को एक बहिष्करण क्षेत्र के रूप में वर्गीकृत किया जाएगा जहां किसी भी वाहन, मानव या पशु को अनुमति नहीं दी जाएगी। अब हम आपको सभी घटनाओं की समय रेखा प्रदान कर रहे हैं। सुबह साढ़े छह बजे फ्लैटों में पाइप से गैस की आपूर्ति बंद कर दी जाएगी। सुबह छह बजकर तीस मिनट पर एमराल्ड कोर्ट और आसपास के एटीएस गांव के निवासियों को 28 अगस्त को खाली कराया जाएगा। रविवार को सुबह सात बजे दोनों टावरों के आसपास की सड़कों को सील कर दिया जाएगा। सुबह नौ बजे मेंटेनेंस स्टाफ सोसाइटी को खाली कर देगा। सुबह ग्यारह बजे सुरक्षाकर्मी परिसर से निकल जाएंगे। दोपहर एक बजे टास्क फोर्स के जवान स्थल का निरीक्षण करने के बाद आसपास से निकल जाएंगे। एक बजकर पैंतालीस पर विध्वंस से आधे घंटे पहले साइट का व्यापक निरीक्षण किया जाएगा। दो बजकर पंद्रह पर नोएडा-ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेस-वे बंद रहेगा। दो बजकर तीस पर विध्वंस प्रक्रिया शुरू होगी। दो बजकर पैंतालीस पर नोएडा-ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेस-वे का संचालन फिर से शुरू होगा। शाम चार बजे फ्लैटों में पाइप से गैस की आपूर्ति बहाल कर दी जाएगी। पूर्ण बहाली में तीन से चार घंटे लगेंगे। शाम साढ़े पाँच बजे निवासियों को लौटने की अनुमति दी जाएगी। दशकों से चली आ रही कानूनी लड़ाई को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने दोनों इमारतों को गिराने का आदेश दिया है। डेवलपर्स को दोनों संरचनाओं की निकटता के कारण इमारत को ध्वस्त करने के लिए निर्देशित किया गया था। हालांकि कुछ निवासियों को डर है कि विध्वंस से नुकसान होगा, दूसरों को राहत मिली है और कहते हैं कि वे अपने घरों में लौटने का इंतजार कर रहे हैं। दो हज़ार पाँच सौ से अधिक वाहनों को स्थानांतरित कर दिया गया है, जबकि लगभग पाँच हज़ार निवासियों ने सुरक्षित विध्वंस के लिए एमराल्ड कोर्ट और एटीएस ग्राम सोसाइटियों को खाली कर दिया है। इसके अलावा विध्वंस की तारीख से एक हफ्ते पहले Noida में अधिकारियों ने आवारा कुत्तों और मवेशियों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचा।